और यहां पर देख सकते हैं लाइफ देख सकते हैं और अब मैं अपरे दर्शकों को कहूंगा कि अब देखिए कि उत्तर परदेश सरकार ये लोग दो मैने जादा जो है बैठे हुए है दर्ना परदर्शन पे पांच दिन का आमरान अंसन हुआ भूखे पैसे इनों ने मैने की टंकी पे बैठे हो गया उसके बावजूद भी सरकार से परसासन से इन से कोई मिलने नहीं आ रहा है और आप देख सकते हैं लोग कैसे छो रहे हैं मच्छर इन लोग को काट रहे हैं खुले आसमान में ये लोग सो रहे हैं बारिश आज आती है तो ये लोग बीग ज होना चाहिए इतना संगर्स कर रहा है स्टूडेंट अब हम सब योग स्टूडेंट है तब ही सरकार नहीं मान रही है और दाजी के रहा हुआ दिन है दस वा दिन है रात है नहीं तो हम आपको दिखा सकते थे कि पानी की टंकी पे अभी वो लोग चड़े हुए हैं इतनी ज कितने लोग है पानी की टंकी पे तीन लोग है तो आप देख सकते हैं और मैं इनकी हालात एक पर दिखाने कोशिश करूँगा आपको कि इसमें कुछ अपनी बहने भी हैं आप देख सकते हैं खुले आसमान में खुले आसमान में कैसे सिच्छा के बैड़ती सो रहे हैं और क्या हम अपने घर के नौजवानों को अपने घर के बच्चों को ऐसे रात में अकेले छोड़ सकते हैं ऐसे खुले आसमान में सोने की इजाज़त दे सकते हैं सरकार दो महीने से ज़्यादा हो गया तेरिशट ज क्या हालत है और आप देख सकते हैं यहां पर हमारे साथ एक और भाई इंसे बात करने कोशिश करेंगे क्या नाम आपका सर मेरा नाम अलोग सिंग प्रियार है अलोग सिंग नाम है अपका अलोग सिंग जी तिरश्ट दिन हो चुका है दन्ने परदर्शंग को 21 जून से चालू कि दस दिन से ज़ादा हो गया पानी की टंकी पर लगातार लोग साथ लोग चड़े हूए तो क्या लगता सरकार जब अब तक नहीं सुने तो क्या आप सुने की ठूथ सरकार को सुनना इस लिए पड़ेगा क्योंकि हम लोग योग यह भरती है उसके मानक पर पास हैं और 97 सब्सक्राइब में यह मैं देखर हम आनने वाली माई में पर सावन का महीन अड초 तो आप देख सकते हैं यहां के हालात देख सकते हैं और मैं रात में इसलिए आया ताकि मैं अपने तर्शकों को उत्तर प्रदेशी चंता को इस इच्छा के बेटियों के हालात दिखा सकते हैं पानी की बलगातार यही लोग चड़े हूं उसके बाद भी सरकार इनकी बात नहीं जुन रही हैं कम से कम सो परसंट नहीं तो 50% को मानें कोई आगे नहीं आ रहा हैं अकिल का सरकार यहीं लोग चुनते हैं मुखमंतरी विदायक MP मंतरी यही लोग बनाते हैं उसके बावजूद भी यह लोग सड़क पे हैं रोड़ पे हैं आसमान के नीचे हैं बरसात में यह भीग रहे हैं दूप में यह तप रहे हैं आंदी तूफान धूल यह जिल रहे हैं अगर यह लोग अलिजबल है तो इनकी बरती क्यों नहीं हो रहे हैं ऐसा कौन सा गोटाला हो गया आई बरती में और मैं आपको लगातार बताने कोशिश करूँगा मैं लाइव इसलिए हूँ कि आप देख सकते हैं कि सिच्छा के बरती कितरा संगर्ज कर रहे हैं आप देख सकते हैं मैं दिखाने कोशिश करूँगा आप देखिए खुले आसमान में हैं यह लोग और लगातार आप देख सकते हैं कि यह बारिश होती है, हर चीज होती तो यह लोग ऐसी रहते हैं आईए हम बात करते हैं कि भाई हमारे साथ और हैं क्या नाम आपका मेरा नाम गोपाल दुएदी, मैं जला जालौन से ब्लांग करता हूँ जालों से आये हैं आप, क्या लग रहा है, सरकार को सुनेगी आप लोग के बारे में? सरकार सुने या नो सुने, मैं इसी तरीके से धर्ना देता रहूंगा, जब तक सरकार सीट जोडेगी नहीं, तब तक हम इस जगए को छोडेंगे नहीं, हम सीट यहां से लेके ही जाएंगे. 33 दिन हो चुका है, अब तक नहीं सुनी, तो क्या लगता है, आगे सुनेगी? अरे हमें पूर्ण उम्मीद है, योगी आज़त नाजी पर, हमारे यससवी मुखमंतरी योगी आज़त नाजी है, हमें उन पर पूर्ण बरोसा है कि वो योगता का शम्मान करेंगे, और हम योग सिक्चकों को जल्द ही 5 सितंबर, 5 सितंबर जो सिक्चक दिवस की रूप मे बनाए जाता है, और वो जल्द ही हमें इस दर न्युक्ति का हम घोषणा करने की, पारिश आने वाली है, तो पारिश में कहां सोंगे आप, अब बारिश में तो अभी सर ऐसे ही अब भीगना पड़े का इस समय यहां पर रुखने का कोई सही स्थान है नहीं, जिसलिकि मैं पानी पीने के लिए आप लोग रोग दिये गया, तो काफी कटनाई हैं का सामना आप लोग को करना पड़ा, तो क्या आप वो सब पानी और सोचाला फिर से आप लोग की उपलब्द हो गया है? अभी उपलब्द नहीं हुआ है, टैंकर भी हम लोगों त्वी दिन से कह रहे यह आज बंद करिये और फलाना यह रमकाई स्ट्राइप की बाते करते हैं, योगी जी इन युवाओ को आपसे बहुत उमीद है, और बारिश हो रही है, और यह बारिश हो रही है, अब बारिश आ चुकी है, इन युवाओ को आपसे बहुत उमीद है, और आप देख सकते ह कि बारिश होके यह लोग कैसे जा रहे है अब देख सकते हैं आप मैं लाइष दिखा रहों आपको कि बारीष तो यहाँ पर यह इंयाज अब है चाहता हूं क्रति करन प्यभाग का ये विभाग बंद किया हुआ है अगर यह हम खोल दें तो यहां पे शिच्चा के बेड़ती जो रात को बारिश बीगते हैं दूप में तपते हैं दिन में उधर भी है तो इनको कुछ सुधा मिल जाएगी आखिरकार ये लोग उत्तर परदेश के रहने वाले हैं इन लोगों ने भी उत्तर परदेश में वोट दिया होग यही लोग चुनते हैं मुख मंतरी यही लोग चुनते हैं विदायक को यही लोग चुनते हैं मंतरी को उसके बावजूद भी इन लोगों के साथ ऐसा वेवार क्यों हो रहा है आप देख सकते हैं जैसे ही बारिश होने जारी है यह लोग खड़े हैं यह लोग खड़े हैं और यह लोग ऐसे खड़े हैं देख लिखते हैं मैं कैमरा परसन कहूंगा कि इनके चैरों को एक बर दिखाएं देख सकते हैं हमारे पास कहाने को पहँजे कंपे इनके बहुत पहनने को तो यह तो यह यह रखने भी आपको पास्तीं को बहुत नहीं महीं भी है कि अग्दम साब खड़ी हो गई क्यों खड़ी हो गई आप इनके संगर्सों को देख सकते हैं मैं इसलिए रात में आया कि ताकिन के संगर्सों को मैं आपको दिखा सकते हैं कि हरे रंगी पॉरतीन है और यहां पर देख से बारिस होगी तो लगातार ही सब खड़े हैं अगर रात भर ऐसे बारिस होती रहेगी तो रात भर यह सिच्छक परती ऐसे खड़े रहेगी मैं लाइव होने का मकसद यही था कि इनके दर्द कुम आपको दिखा सकूँ अगर यह लोग सही नहीं होते तो तिर्शर दिन से लगाता आरे लोग धरना परदसन ना कर रहे होते 5-6-6 दिन से लोग भुगे प्यासे ना पड़े होते 12 दिन से लोग पानी की टगी पर नहीं चड़े होते आप इनके चैरों को देख सकते हैं कि मैं फिर दिखाना चाहूँगा कि अगर बारिश रात भर होती रही तो ये पहने ये मेरे भाई रात भर ऐसे ही खड़े रहेंगे क्या कोई रात भर खड़े होके क्या कोई नेता अपनी रात गुजार सकता है खड़े होके एक लग सेतिस जार जो रिकपध हैं, अगर वो ठीक है, इन से आके बात करें, प्रसासन जो कोई आके इन से बात करें, विभाग से आकर कोई इन से बात करें, सरकार से आकर कोई इन से बात करें, आखिर तिरिशट दिन हो गया, सरकार के कान में जूख क्यों नहीं रहेंग रह कि वो योगता को पहचानेंगे और इनकी मुसीबतों का हल करेंगे